अस्सलामुअलैकुम। हम लोग क्लास फर्स्ट की Urdu शुरू किए हैं और हम लोगों ने इसमें चैप्टर बहुत सारे पढ़ चुके हैं। और कल हम लोगों ने हुरूफ़ तहज्जी से, हुरूफ़ तहज्जी में जो दो चश्मे है आती है उसके ज़रिए से जो लेटर बनता है उसके, उसी के लेकर हम लोगों ने जुमला बनाया था। कल एक सफ़्हा हम लोगों ने पढ़ा था, आज दूसरा सफ़्हा देख लेते हैं। देखिए, इसको एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं तो हम लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। भैंस घास खा रही है, ये हमारा मुल्क का झंडा है, छाता नया है, घड़ी में नौ बजे हैं, किसान खेत जोत रहा है, गुलाब का फूल बहुत खूबसूरत है। इसी के और मिसाल देख लेते हैं हम लोग। देखिए, घोड़ा भाग रहा है। देखिए घोड़ा में भी दो चश्मी है, गाफ प्लस है बराबर घा होता है, ये यूज़ हुआ है। बे प्लस है बराबर भा होता है, यहाँ पर भी यूज़ हुआ है। थन दूध से भरा है, ते प्लस है बराबर था होता है, यहाँ पर भी यूज़ हुआ है। दाल प्लस दो चश्मी है बराबर धा होता है, यहाँ पर भी हुआ है। बे प्लस दो चश्मी है बराबर भा होता है, यहाँ पर भी यूज़ हुआ है। फिर देख लीजिए, आसमान पर धनक निकल रहा है, देखिए यहाँ पर भी यूज़ हुआ है। हाथी सीधा जानवर है, चमन में फूल खिला है, ये धनुष हामिद का है। देखिए, घोड़ा भाग रहा है, थन दूध से भरा है, आसमान पर धनक निकल रहा है, हाथी सीधा जानवर है, चमन में फूल खिला है, ये धनुष हामिद का है। इसको हम लोग एक मर्तबा लिख कर देख लेते हैं तो हम लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, पहला जुमला है घोड़ा भाग रहा है। क्या है? घोड़ा भाग रहा है। देखिए, घोड़ा भाग रहा है, घोड़ा भाग रहा है। ठीक है, फिर है थन दूध से भरा है, थन दूध से भरा है। फिर है आसमान पर धनक निकल रहा है। आसमान पर धनक निकल रहा है। ठीक है। फिर है, हाथी सीधा जानवर है। हाथी सीधा जानवर है। हाथी सीधा जानवर है। फिर है, चमन में फूल खिला है। चमन में फूल खिला है। चमन में फूल खिला है। देखें। फिर है, ये धनुष हामिद का है। ये धनुष हामिद का है। ये धनुष हामिद का है। देखिए, घोड़ा भाग रहा है, थन दूध से भरा है, आसमान पर धनक निकल रहा है, हाथी सीधा जानवर है, चमन में फूल खिला है, ये धनुष हामिद का है। इसको हम लोगों ने अच्छे से लिख लिया है। देखिए, फिर आगे हम लोग एक्सरसाइज देख लेते हैं। देखिए क्या है, पढ़िए और लिखिए। ढोलक, धनुष, धी, ठेला, भिंडी। ढोलक, धनुष, ठेला, भिंडी। देखिए, ढोलक, धनुष, ठेला, भिंडी।
ठीक है, हम लोग एक बार इसको देख लेते हैं कि वर्ड को कैसे लिखते हैं लेटर मिलाकर। देखिए देखिए जैसे हम लोगों का पहला लेटर है डाल। देखिए पहले यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं ढोलक, ढोलक। अब अगर हमको इसको Urdu में ट्रांसलेट करना है तो हम कैसे करेंगे? ढा, ढा है यहाँ पर Hindi में, इसके लिए Urdu में कौन सा लेटर आता है? हुरूफ तहज्जी में ढा होता नहीं, खाली डा होता है, दाल और डाल डा होता है। अगर हमें ढा लिखना है तो Urdu में कैसे लिखेंगे? इसमें तो सिर्फ डा होता है, तो इसमें अगर हम दो चश्मी है मिला देंगे तो ये क्या हो जाएगा? ढा, ढा से ढोलक। तो हम लोगों को पहले ढा लिखना है, तो ढा के लिए कौन सा लेटर आएगा? डाल और दो चश्मी है, तो मिलाकर ये हो गया, ये दोनों मिलाकर ये ढा हो गया। फिर ओ की मात्रा लगी हुई है यहाँ पर, तब क्या हुआ? यहाँ पर ढो हुआ है। पहले ढा था तो यहाँ पर ढा लिख दिए, फिर ओ की मात्रा जब लग गई तो यहाँ पर क्या हो गया? ढो हो गया है। तो यहाँ पर ढो के लिए जब कहीं भी ढो लगाना रहता है, मतलब ओ की मात्रा, जहाँ पर ओ की मात्रा आती है तो यहाँ के लिए हम लोग वाव लगाते हैं। क्या लगाते हैं? वाव। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जब हम लोगों को इसको ढो बनाना रहेगा तो यहाँ पर ढा में वाव लग जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? ढो हो जाएगा। फिर ला है यहाँ पर, ला के लिए क्या आता है यहाँ पर? Urdu में लाम आता है, लाम आता है। फिर यहाँ पर का है, और जब हम लोग का, का को किसी लेटर में मिलाकर लिखेंगे तो लाम देखिए पहले आया है, हम लोग पढ़ चुके हैं पहले कि लाम पहले अगर शुरू में आएगा तो किस तरीके से लिखेंगे, बीच में आएगा तो किस तरीके से, और काफ भी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो काफ हम लोगों को इसी में मिलाकर ऐसे लिख देना है, तो ये क्या हो गया? ढोलक हो गया। देखिए ढा की जगह ढा लिख दिए, औ की मात्रा की जगह वाव लिख दिए, ला की जगह लाम लिख दिए, और काफ का की जगह छोटा काफ लिख दिए, तो या क्या, ये क्या हो गया? ढोलक हो गया। उसके बाद दूसरा देख लीजिए धनुष है। क्या है? धनुष। क्या है? धनुष। ये धा है, ये धा है, और यहाँ पर जो Urdu की हुरूफ तहज्जी में धा वर्ड नहीं होता है लेटर, उसके लिए हम लोगों को क्या करना है, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, जब अगर हम लोगों को धा बनाना है तो दाल प्लस दो चश्मी है जब मिलाएंगे तो ये क्या हो जाएगा? धा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धा हो जाएगा। तो हम लोगों को धा बनाने के लिए दाल और दो चश्मी है को मिलाना पड़ता है। तो यहाँ पर है धा, तो हम लोगों को दाल और दो चश्मी है लिखना है। ये हो गया धा। फिर ना है तो इसके लिए नून लिखना है, तो इसी के साथ एक शोशा लगा देंगे तो ये नून हो गया।
फिर है छोटा ऊ की मात्रा। छोटा ऊ की मात्रा होगी तो पेश लगाएंगे। छोटा ऊ की जहाँ भी मात्रा होगी वहाँ पर उसके ले, उस लेटर पर पेश लगेगा। तो धा हो गया, फिर नू है तो नून के ऊपर पेश लगा देंगे, धनु हो गया। यहाँ पे धनु हो गया, यहाँ पे धनु हो गया। फिर शाह है तो बड़ी शीन लगा देंगे, एक दो तीन। देखिए धनुष और धनुष, धा की जगह धा लिख दिए, नून ना की जगह नून लिख दिए, ऊ की मात्रा की जगह पेश लगा दिए और बड़ा शाह की जगह छोट बड़ी शीन लिख दिए। क्या हो गया? धनुष हो गया। उसके बाद है हम लोगों का ठेला। क्या है? ठेला। हम लोगों को इसमें जो जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं उसमें हुरूफ़ तहज्जी से बने जुमले, हुरूफ़ तहज्जी में जो दो चश्मी है आती है, हाय मखलूत आती है, उससे बने जुमले हैं। तो हाय मखलूत कहाँ यूज़ होती है? जहाँ धा, फा, भा और धा और घा, ये सब वो उसमें नहीं आता है। हुरूफ़ तहज्जी में अलिफ से लेकर ये तक नहीं आता, उसमें दो चश्मी है मिलाना पड़ता है। यहाँ पर ठा है और हुरूफ़ तहज्जी में कोई भी ठा के लिए लेटर नहीं है अलग से। उसके साथ हमको क्या लाना है? पहले टे लाना है, उसके साथ दो चश्मी है मिलाना है, तो ये क्या हो जाएगा? ठा हो जाएगा। ठा से ठेला वाला ठा। तो ठा लिखना है तो ये लिखेंगे पहले, ठा हो गया, ये लिख दिए। फिर ए की मात्रा लगी हुई है, ठेला में ए की मात्रा लगी हुई है तो यहाँ पर ये लिख देंगे। फिर लाम, ला है तो इसके लिए इसी में मिलाकर हम लोग लाम लिख देंगे। फिर आ की मात्रा है तो यहाँ पर अलिफ लिख देंगे। तो ये सब मिलकर क्या हो गया? ठेला। देखिए ठा की जगह ठे लिख दिए, ए की मात्रा की जगह छोटी ए लिख दिए और लाम की जगह ला, ला की जगह लाम लिख दिए और आ की मात्रा की जगह अलिफ लिख दिए, तो हो गया क्या? ठेला। फिर उसके बाद है भिंडी। क्या है? भिंडी। यहाँ पर या तो नून छोटा ना लगाइए या तो बिंदी लगाइए। तो भा के लिए हम लोगों को हुरूफ़ तहज्जी में कैसे लिखना है? हुरूफ़ तहज्जी में से हम लोगों को लेना है बे और उसके साथ मिला देना दो चश्मी है, तो ये मिलकर क्या हो गया? भा। ये सब हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं, सिर्फ हम लोग हम मिलाने का तरीका बता रहे हैं, तो आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। भा हो गया, भा है तो यहाँ पर भा लिख दिए।
ई की मात्रा लगी हुई है यहाँ पर, छोटी ई की, जब छोटी ई की मात्रा लगी है तो यहाँ पर हम ज़ेर लगा देंगे। अगर बड़ी ई की मात्रा होगी होती तो यहाँ पर हम लोग क्या लगाते, छोटी ये या बड़ी ये कुछ भी लगाते हैं, है ना, ये लगा देते हैं। और यहाँ पर छोटी ई की मात्रा है तो यहाँ पर ज़ेर लगा दी है। फिर है ये नून, ये ना पढ़ेंगे ना, भिंडी ना पढ़ रहे ना, यहाँ पर यहाँ आधा ना लिखते हैं, यहाँ तो नुक्ता लगाते हैं या बिंदी लगाते हैं। तो नून के लिए, ना के लिए हम लोग नून लिख दिया। फिर डा है, डा के लिए डाल आता है, वो लिख दिए। फिर बड़ी ई की मात्रा है, देखिए यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा है तो यहाँ पर हम लोग ये लिखेंगे, क्या हो गया, भिंडी। देखिए भा की जगह भा लिख दिए, छोटी ई की मात्रा है जेर लगा दिया, नून ना है आधा तो नून लिख दिया, डा है तो डा लिख दिया, फिर बड़ी ई की मात्रा है तो ये लिख दिया, तो ये क्या मिलकर हो गया, भिंडी। देखिए कितने अच्छे से हम लोगों को समझ में आ गया। अगर आपको समझ में इसमें कुछ भी अभी भी नहीं आया होगा तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं उसको और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी। और उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे से ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से लेटर को मिलाकर वर्ड हम लोग बनाते हैं। और आप लोग अपना जो आज का सबक है उसको रिवाइज़ करिए और अपनी नोटबुक में उतार लीजिए, और आपको जो भी समझ में नहीं आएगा आप ज़रूर बताइएगा, और अपना पिछला सबक दोहराते रहिए और हर एक वीडियो आप देखेंगे तो आपको आने वाले सबक में आसानी होगी। और चैप्टर नंबर टेन हम लोगों को कंप्लीट हो गया है और इंशाअल्लाह कल हम लोग चैप्टर नंबर इलेवन पढ़ेंगे। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।